गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का लेक्चर नंबर 13 स्टार्ट करेंगे और टॉपिक का नाम है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ा था, काफी इंटरेस्टिंग था। आज का लेकिन टॉपिक है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, जो कि काफी समझने वाला टॉपिक है, इसको अच्छे से चलिए समझते हैं। तो लेक्चर 13 में हम लोग क्या स्टार्ट कर रहे हैं? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को हिंदी में कहा गया विद्युत विभव और इसका सिंबल होता है भी, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का सिंबल है भी और इसको हिंदी में विद्युत विभव कहते हैं। <clears throat> देखिए ये पॉइंट ओ है और पॉइंट ओ पर क्यू कूलम के चार्ज को क्या किया गया? फिक्स किया गया। इसका मतलब थोड़ा भी फोर्स लगाकर इसको अपने जगह से डिस्प्लेस नहीं किया जा सकता है। क्योंकि यह जो चार्ज है यह पॉइंट ओ पर फिक्स्ड है, इसीलिए इस चार्ज को यहां से आप इधर उधर नहीं कर सकते हैं। अब ये क्या है? इन्फिनिटी। और ये जो पूरा गोलीय क्षेत्र देख रहे हैं यानी स्फेरिकल रीजन, इसी को इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं, है ना। इस फील्ड के अंदर अगर कोई चार्ज आएगा तो यह चार्ज क्या करेगा? यह चार्ज उस पर फोर्स लगाएगा। और अगर कोई चार्ज इस फील्ड के बाहर है या इन्फिनिटी पर है तो यह चार्ज उस पर कोई फोर्स नहीं लगाएगा। और यह जो चार्ज फोर्स लगाता है उसको फील्ड फोर्स कहते हैं, क्योंकि यह फील्ड भी तो इसी चार्ज का है। मान के चलिए यहां पर एक कूलम का चार्ज है, यहां पर कितने कूलम का चार्ज है? एक coulomb, one coulomb. One coulomb का चार्ज कहां पर रखा हुआ है? इन्फिनिटी पर। तो एक कूलम के चार्ज को अब यहां से उठाकर बिंदु पी तक लाना है। एक कूलम के चार्ज को जब हम यहां पर रखेंगे तो इस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा, लेकिन एक कूलम के चार्ज को जब हम यहां पर रखेंगे तो इस पर फील्ड के कारण यानी इस चार्ज के कारण बाहर की ओर एक रिपल्सन फोर्स लगेगा। मान लो यह जो फोर्स है इस एक कूलम के चार्ज पर, यह जो एक कूलम का चार्ज है इस पर रिपल्सन फोर्स यानी फील्ड फोर्स कितना लग गया? वन न्यूटन। और यह रिपल्सन फोर्स इस चार्ज के वजह से लगेगा, क्योंकि ये जो बड़ा वाला चार्ज है जिसको हम मेन चार्ज या मुख्य आवेश कहते हैं, यह चार्ज उस एक कूलम के चार्ज पर बाहर की ओर लगाएगा रिपल्सन फोर्स वन न्यूटन। तो अगर इस चार्ज को आप अंदर की ओर ले जा रहे हो तो आप किधर फोर्स लगाओगे वन न्यूटन का? अंदर की ओर, यानी इस पर एक्सटर्नल फोर्स किधर लगेगा? अंदर, एक न्यूटन का। इसका मतलब इस एक कूलम के चार्ज पर दो दो फोर्स लग रहा है, एक फोर्स फील्ड लगाएगा बाहर की ओर और एक फोर्स अंदर की ओर लगेगा एक्सटर्नल फोर्स, और यह दोनों फोर्स हमेशा इक्वल अपोजिट होता है। यानी अगर फील्ड फोर्स का वैल्यू वन न्यूटन है तो एक्सटर्नल फोर्स भी वन न्यूटन होगा, अगर फील्ड फोर्स दो न्यूटन है तो एक्सटर्नल फोर्स भी दो न्यूटन होगा, अगर फील्ड फोर्स थ्री न्यूटन है तो एक्सटर्नल फोर्स भी थ्री न्यूटन होगा। यानी जैसे देखो, जैसे ही इस एक कूलम चार्ज को यहां पर लाइएगा तो यहाँ से जैसे यहाँ पर लाइएगा तो यहाँ पर क्या होगा? फील्ड फोर्स बढ़ेगा, क्योंकि ये वाला जो चार्ज है ये बाहर की ओर रिपल्सन फोर्स ज्यादा लगाएगा। जो जो हम इस नज, इसके नजदीक जाएँगे डिस्टेंस घटेगा तो रिपल्सन फोर्स यानी कूलम फोर्स बढ़ेगा। अब ये फोर्स हो गया दो न्यूटन, तो आपको भी कितना लगाना पड़ेगा? दो न्यूटन। तो आप जो फोर्स लगा रहे हो that is the external force, और ये चार्ज जो फोर्स लगा रहा है that is the field force. Field force बाहर लग रहा है, एक्सटर्नल फोर्स अंदर लग रहा है। फील्ड फोर्स क्या चाहता है? यह चाहता है कि यह जो एक कूलम का चार्ज है ये बाहर चले जाए, और लेकिन हम क्या चाहते हैं कि यह एक कूलम का चार्ज यहाँ पर चला है। तो इसका मतलब इस एक कूलम के चार्ज पे दो दो फोर्स लग रहा है, एक फील्ड के द्वारा एक हमारे द्वारा, और यह दोनों ही फोर्स क्या है? इक्वल अपोजिट है। इसका मतलब यहाँ पर दो प्रकार का वर्क हो रहा है। जब भी किसी चार्ज पर आप फोर्स लगाइएगा और उस चार्ज में डिस्प्लेसमेंट होगा तो उस चार्ज पर क्या होगा? वर्क होगा। ध्यान से देखिए, एक कूलम के चार्ज को जब आप अंदर की ओर लाएँगे, यह एक कूलम का चार्ज है, जब आप इसको अंदर लाएँगे तो आप किधर फोर्स लगाएँगे, यानी एक्सटर्नल फोर्स किधर लग रहा है? अंदर, और डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है? अंदर। तो आप इस चार्ज पर कैसा वर्क कर रहे हैं? पॉजिटिव। यानी यहाँ पर दो प्रकार का वर्क डन हो रहा है। Work done by the external force is positive, लेकिन work done by the field force क्या है? निगेटिव। क्यों निगेटिव है जरा देखिएगा। एक्सटर्नल फोर्स पॉजिटिव वर्क कर रहा है लेकिन फील्ड फोर्स नेगेटिव वर्क कर रहा है, क्योंकि जब आप एक कूलम के चार्ज को अंदर की ओर लाओगे तो इस पर आप किधर फोर्स लगाओगे? अंदर। आप किधर फोर्स लगा रहे हैं? अंदर। डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा? अंदर। तो दोनों तो सेम डायरेक्शन में है। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अगर सेम डायरेक्शन में हो तो वर्क डन पॉजिटिव होता है, लेकिन फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अगर उल्टा दिशा में हो, अपोजिट डायरेक्शन में हो, तो वर्क डन निगेटिव होता है। यहाँ पर देखिए एक्सटर्नल फोर्स अंदर है, यानी आप किधर धक्का इसको लगा रहे हैं? अंदर। डिस्प्लेसमेंट किधर हुआ? अंदर। दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो इसलिए एक्सटर्नल वर्क डन क्या है? पॉजिटिव। लेकिन अगर फील्ड के कारण, यानी इस चार्ज के कारण किधर फोर्स लग रहा है? फील्ड फोर्स लग रहा है बाहर, तो फील्ड फोर्स लग रहा है बाहर, लेकिन डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है? अंदर। तो ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, यानी फील्ड किधर फोर्स लगा रहा है? बाहर, डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है? अंदर। इसलिए यहाँ पर फील्ड के द्वारा कैसा वर्क होगा? निगेटिव वर्क होगा। ठीक है, तो यहाँ पर दो प्रकार का फोर्स लग रहा है और दो प्रकार का वर्क डन हो रहा है। जितना वर्क डन आप करोगे, आप करोगे यानी एक्सटर्नल फोर्स करेगा, उतना ही वर्क डन फील्ड करेगा। लेकिन दोनों वर्क में फर्क क्या होगा? साइन का। अगर external force ten joule work करेगा तो field force minus ten joule work करेगा, या अगर external force minus ten joule work करेगा तो field force plus ten joule work करेगा।
<clears throat> यह दोनों प्रकार का जो फोर्स है, यह दोनों ही फोर्स वेरिएबल नेचर का होता है। वेरिएबल, यह कांस्टेंट नहीं होता है, वेरिएबल होता है। इसीलिए क्योंकि जैसे जैसे चार्ज को आप अंदर लाओगे तो इस पर क्या होगा, इसके द्वारा जो रिपल्सन फोर्स लग रहा है यानी फील्ड फोर्स बाहर की ओर, उसका वैल्यू बढ़ते जाएगा। यहां पर जीरो न्यूटन का फोर्स है, यहां पर one newton, two newton, three newton, four newton. इसका मतलब यह जो फील्ड फोर्स है ये वेरिएबल नेचर का है। इसका वैल्यू क्या होता है, जो जो हम नजदीक जा रहे हैं तो, तो क्या हो रहा है, डिस्टेंस घटने से क्या होता है, फोर्स बढ़ता है। ठीक है, तो फील्ड फोर्स क्या हो रहा है, बढ़ रहा, एक्सटर्नल फोर्स भी बढ़ रहा, इसका मतलब दोनों ही फोर्स कैसा है, वेरिएबल नेचर का है। एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से पी तक लाने में मान लीजिए एक्सटर्नल फोर्स ने टेन जूल वर्क किया, एक्सटर्नल फोर्स ने कितना वर्क किया, टेन जूल। एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से उठाकर पी तक लाने में एक्सटर्नल फोर्स ने कुछ तो वर्क किया होगा, क्योंकि उसने फोर्स लगाया, डिस्प्लेसमेंट हुआ तो उसने तो वर्क किया, पॉजिटिव वर्क किया उसने टेन जूल। तो इसका मतलब यहां पॉइंट पी का जो पोटेंशियल होगा, पॉइंट पी का जो पोटेंशियल होगा वो कहलाएगा टेन जूल पर कूलम। अगर पॉइंट पी का पोटेंशियल टेन जूल पर कूलम है तो इसका मतलब हुआ एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से यहां तक लाने में external force ten joule work करेगा। तो किसी पॉइंट का पोटेंशियल क्या होता है जरा देखते हैं। एक कूलम चार्ज को, एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से, मतलब यहां से <clears throat> infinity से किसी पॉइंट पी तक, यह कोई भी पॉइंट पी है तो इन्फिनिटी से किसी पॉइंट पी तक लाने में एक्सटर्नल फोर्स के द्वारा किए गए वर्क को उस पॉइंट का पोटेंशियल कहते हैं। <clears throat> किसी पॉइंट का पोटेंशियल क्या है, एक कूलम चार्ज को, हम फिर से रिपीट कर रहे हैं, ध्यान से सुनिए, एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से किसी पॉइंट पी तक लाने में, एक कूलम, देख रहे हैं ये एक कूलम का चार्ज है, इसको कहां से कहां तक लाया गया, इन्फिनिटी से पी तक, और लाने में एक्सटर्नल फोर्स ने जो भी वर्क किया उसी वर्क को हम यहां का यानी पॉइंट पी का पोटेंशियल कहते हैं। पॉइंट पी का पोटेंशियल 10 जूल पर कूलम्ब है, तो 10 जूल पर कूलम का मतलब यह हुआ कि एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से पी तक लाने में हमने यानी एक्सटर्नल फोर्स ने 10 जूल वर्क किया। अब मान के चलो यहां से हमने क्यू कूलम का चार्ज उठाया और इसको यहां तक लाया। क्यू कूलम के चार्ज को इन्फिनिटी से उठाकर हमने कहां तक लाया, पॉइंट पी तक लाया, और हमने कितना वर्क किया, डब्ल्यू। तो पॉइंट पी का जो पोटेंशियल होगा, ध्यान से सुनिएगा, क्यू कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से पी तक लाने में एक्सटर्नल फोर्स ने कितना वर्क किया, डब्ल्यू। तो एक कूलम चार्ज को लाने में कितना वर्क होगा, डब्ल्यू बाई क्यू। तो इसी को पोटेंशियल कहते हैं। पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है work per unit charge. Work per unit charge का मतलब हुआ कि एक कूलम चार्ज पर किया गया वर्क, एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से पी तक लाने में जो भी वर्क किया जाएगा एक्सटर्नल फोर्स के द्वारा, वही यहां का पोटेंशियल होगा।
तो अगर Q coulomb charge को इन्फिनिटी से P तक लाने में हमने W joule work किया तो एक कूलम चार्ज को लाने में कितना वर्क करेंगे, W by Q, उसी को यहां का पोटेंशियल कहेंगे। अब देखो वर्क भी स्केलर है, चार्ज भी स्केलर है, तो पोटेंशियल क्या हो जाएगा, स्केलर। तो पोटेंशियल कैसा क्वांटिटी है, स्केलर। पोटेंशियल का एसआई यूनिट क्या होता है, जूल पर कूलम, जिसको क्या कहते हैं, वोल्ट कहते हैं। पोटेंशियल का डायमेंशन होता है वर्क बाय चार्ज के बराबर। वर्क का डायमेंशन होता है M L square T minus two, charge का डायमेंशन होता है I T. अब देखो एम एल स्क्वायर रहने दो, अब यहाँ पर टी है, यहाँ पर टी है, टी का पावर वन है, ये वन जाके यहाँ घटेगा, टी माइनस थ्री होगा, आई का पावर वन है, इसको ऊपर ले जाओ, आई माइनस वन होगा। तो ये तो पोटेंशियल का डायमेंशन निकल गया। पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है W by Q, work by charge, work per unit charge को पोटेंशियल कहते हैं। यह एक स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है, इसका SI unit joule per coulomb volt होता है और <clears throat> इसका जो डायमेंशन होता है वो M L square T minus three I minus one होता है। अब देखिए पोटेंशियल का एक और मतलब समझिए। पोटेंशियल अगर मान लो पॉइंट पी का पोटेंशियल 10 वोल्ट है तो इसका क्या मतलब हुआ, अगर यहां का पोटेंशियल 10 वोल्ट है तो इसका मतलब हुआ 10 जूल पर कूलम। इसका मतलब हुआ एक कूलम चार्ज को इंफिनिटी से पी तक लाने में एक्सटर्नल फोर्स 10 जूल वर्क करेगा। इसका एक और मतलब है, एक और ये मतलब है कि अगर हम एक कूलम चार्ज को यहां पर रखेंगे तो उसका पोटेंशियल एनर्जी 10 जूल होगा। 10 जूल पर कूलम, 10 जूल पर कूलम का एक और यह मतलब है कि अगर एक कूलम चार्ज को यहां पर रखा जाए तो उसकी एनर्जी कितनी होगी, 10 जूल। एनर्जी इसलिए होगी क्योंकि जैसे ही एक कूलम चार्ज को यहां पर रखकर छोड़ेंगे तो वह चार्ज रिपल्सन फोर्स के वजह से भाग जाएगा। इसका मतलब उसमें जरूर कोई ना कोई एनर्जी है, तभी वो भाग रहा है। इसका मतलब वह कौन सा एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है। <clears throat> इसको बेटर तरीके से बोलते हैं, यह कौन सा पोटेंशियल एनर्जी है, यह इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी है। तो पॉइंट पी पर, पॉइंट पी पर एक कूलम चार्ज के पोटेंशियल एनर्जी को पॉइंट पी का पोटेंशियल कहते हैं। यहां पर पॉइंट पी का पोटेंशियल, पॉइंट पी का पोटेंशियल क्या है, यहां का पोटेंशियल है 10 वोल्ट, पॉइंट पी का पोटेंशियल 10 वोल्ट है, 10 जूल पर कूलम है। मतलब एक कूलम चार्ज का यहां एनर्जी कितना है, 10 जूल, दो कूलम चार्ज का एनर्जी 20 जूल। मान लो पॉइंट पी पर हमने 3 कूलम का चार्ज रखा तो इसका पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है चार्ज इनटू पोटेंशियल। पोटे-, यू का मतलब, ये यू का मतलब हो गया पोटेंशियल एनर्जी, यू का मतलब पोटेंशियल एनर्जी, we का मतलब होता है पोटेंशियल। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है चार्ज इनटू पोटेंशियल। तो अगर हम P point पर Q coulomb का चार्ज रखेंगे तो उसका पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा Q into V। Q का वैल्यू है 3 कूलम और पोटेंशियल का वैल्यू है 10 जूल पर कूलम, पर कूलम कैंसिल, तो ये 10 तिया 30 जूल। इसका मतलब एक कूलम का एनर्जी है 10 जूल, दो कूलम का एनर्जी 20 जूल और 3 कूलम का एनर्जी 30 जूल।
पॉइंट पी पर एक कूलम चार्ज के पोटेंशियल एनर्जी को पॉइंट पी का पोटेंशियल कहते हैं। अगर पॉइंट पी का पोटेंशियल 10 वोल्ट है तो इसका मतलब एक कूलम चार्ज का एनर्जी 10 जूल है। अगर पॉइंट पी का पोटेंशियल 10 वोल्ट है, इसका मतलब एक कूलम चार्ज का एनर्जी 10 जूल है। तो पोटेंशियल का दो दो मतलब हो गया। एक कूलम चार्ज का पोटेंशियल एनर्जी एक कूलम चार्ज का पोटेंशियल एनर्जी पॉइंट पी पर जितना होगा, एक कूलम चार्ज का पोटेंशियल एनर्जी पॉइंट पी पर जितना होगा उसे पॉइंट पी का पोटेंशियल कहते हैं, उसे पॉइंट पी का पोटेंशियल कहते हैं। अब देखिए पोटेंशियल का दो मतलब हो गया, ये पहला मतलब, ये दूसरा मतलब। पहला मतलब है, मान लो अगर पॉइंट पी का पोटेंशियल है 10 वोल्ट, तो 10 वोल्ट का मतलब 10 जूल पर कूलम, मतलब एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से, इन्फिनिटी से एक कूलम चार्ज को इन्फिनिटी से पी तक लाने में एक्सटर्नल फोर्स कितना वर्क करेगा, तो एक्सटर्नल फोर्स 10 जूल वर्क करेगा। 10 जूल पर कूलम का मतलब एक कूलम को यहाँ से यहाँ तक लाने में एक्सटर्नल फोर्स 10 जूल वर्क करेगा। दूसरा मतलब एक कूलम चार्ज को पी पर रखा जाए तो उसकी एनर्जी यानी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, 10 जूल। एक कूलम चार्ज की, एक कूलम चार्ज की एनर्जी कितनी होगी, 10 जूल। अब सोचो यहाँ का पोटेंशियल है, पॉइंट पी का पोटेंशियल है 10 वोल्ट, यानी एक कूलम की एनर्जी 10 जूल, और यहाँ पॉइंट पी पर हमने 3 कूलम का चार्ज रखा तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, तो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी Q into V. Q है 3 कूलम और V है 10 जूल पर कूलम, तो कितना हो जाएगा, 30 जूल। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है चार्ज इनटू पोटेंशियल। अगर किसी पॉइंट का पोटेंशियल भी वोल्ट हो और वहाँ पर आपने Q कूलम का चार्ज रखा तो उस Q कूलम के चार्ज का एनर्जी होगा Q into V। एनर्जी इसीलिए क्योंकि चार्ज को जैसे ही छोड़ेंगे भागता है, इसका मतलब उस चार्ज में एनर्जी होगा। और एनर्जी कैसे कैलकुलेट करेंगे, चार्ज इनटू पोटेंशियल। मान लो किसी पॉइंट का पोटेंशियल है 10 वोल्ट यानी 10 जूल पर कूलम, और वहाँ पर आपने 3 कूलम चार्ज रखा तो एनर्जी हो जाएगी 30 जूल। तो ये था लेक्चर आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का। इसको अच्छे से आप लोग समझ लेंगे, पोटेंशियल का दो मतलब क्या-क्या होता है अच्छे से पढ़ लेंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Thank you.